नमस्कार दोस्तों, लेकर आए हैं आपके लिए बीएससी पार्ट 2 में लाप्लास ट्रांसफॉर्म। किसी फंक्शन का लाप्लास ट्रांसफॉर्म कैसे निकाला जाता है, लाप्लास ट्रांसफॉर्म क्या है, इसका इस्तेमाल कहाँ होता है, ये इसके लिए मैंने पहले वीडियो दिया है, ये मेरा तीसरा वीडियो, इसके पहले मैंने दो वीडियो दिया है। उस वीडियो में इस तरह की बातें को मैंने बता दिया है। लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको देख लीजिएगा। इसके बाद ये देखेंगे तो आपको काफ़ी मज़ा आएगा। ऐसे बेसिकली मैं आपको बता दूं कि लाप्लास ट्रांसफॉर्म जो है मैथ में सबसे बीएससी पार्ट 2 में सबसे मोस्ट, सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे हिट और सबसे कॉमन टॉपिक है, इसलिए इस टॉपिक को बेहतर पढ़िए। बेहतर से बेहतर पढ़ेंगे तो मैथ काफ़ी आसान हो जाएगा। और जो क्वेश्चन है, जो बनाने की जो आइडिया होती है, बहुत सारे क्वेश्चन कॉम्प्लेक्स होते हैं, उसको बहुत ही आसान से एक से दो लाइन में आप अच्छे से बना सकते हैं लाप्लास ट्रांसफॉर्म के मदद से। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आइए हम आपको बताएंगे कि find the Laplace transform of f t equal cos a t, यानी कि cos A T का लाप्लास ट्रांसफॉर्म कैसे निकालते हैं। वीडियो को पूरा देखिए, एकदम वीडियो देख लेंगे ना तो आप लाप्लास ट्रांसफॉर्म के दीवाना हो जाएंगे। मैं आपको दीवाना बना दूंगा, आप ध्यान से देखिए। By definition of Laplace transform, Laplace a t equal 0 to infinity e के power minus s t cos a t. कहिएगा कि हॉई कहाँ से आ गया, मैं बता रहा हूँ, ये डिफिनीशन है। ये क्या है, डिफिनीशन में लाप्लास ट्रांसफॉर्म का डिफिनीशन में होता है 0 टू इन्फिनिटी ई के पावर एस टी, और यहाँ पे बेसिकली एफ टी होता है। तो एफ टी की जगह पर वाला फंक्शन मिला है, तो ये मैं डायरेक्ट भर दिया हूँ, घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैथ में कोई भी प्रॉब्लम है ना, बहुत प्यार से सॉल्व होता है, बस प्यार से इसको पढ़ने की ज़रूरत है। प्यार से पढ़िएगा तो बहुत अच्छे अच्छे आ जाएगा, नहीं प्यार से पढ़िएगा तो बस ऊपर ऊपर चल जाएगा। अब बहुत लोग पढ़ते पढ़ते इस मतलब दिमाग से कंफ्यूज भी हो जाते हैं, तो दिमाग ज़्यादा यूज नहीं करना, बस तरीके का इस्तेमाल करिए, मैथ यूँ आकार से बनेगा। तो कॉस ए टी हो जाएगा। अब मैं क्या करूँगा, limit लूँगा, तो limit लूँगा तो इस limit को चेंज करूँगा, तो ये चेंज करूँगा तो 0 टू we हो जाएगा, और ई के power s t cos a t, इसको ऐसे ही रखेंगे। अब जो है मैं इसको इंटीग्रेट मार दूंगा, तो इंटीग्रेट मारूंगा तो limit v to infinity e, और इंटीग्रेट मारूंगा तो ये टोटल का आंसर ऐसे हो जाएगा। ये कहिएगा ये कहना, मैं बता रहा हूँ, घबराइए मत, मैं बता रहा हूँ मेरे बाबू। ये जो है ये you into we पर है, बाई पार्ट्स मेथड पर बनेगा। और बाई पार्ट्स मेथड आपने +2 में पढ़ लिया है, है ना। आपने इंटरमीडिएट जब किया होगा तो उसमें तीन तरह का मेथड होते हैं, जिसमें बाई पार्ट मेथड दो फंक्शन गुणनफल के रूप में होता है, वही वहाँ पे इस तरह के कंसेप्ट लागू होता है। अगर आप नहीं जानते हैं, लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, +2 में मैंने A to Z कहानी पढ़ा है, 7.1 से लेकर के 7.11 तक आपको NCERT book में मिलेगा, टोटल मैं पढ़ा दिया हूँ, उसको देख लीजिए। एक बार देख लेंगे ना तो जड़ मजबूत हो जाएगा, बेस, तो आप इसके दीवाना हो जाएंगे, देख लीजिएगा उसको, ठीक है। तो इसको you into we पर तोड़ दिए हैं, इतना आ गया, काम सरक गया। मैं क्या कर रहा हूँ, ये नीचे है, इसको खींच ले रहा हूँ बाहर, बच जाएगा ये, एक बार अपर limit पुट कर दूंगा और एक बार लोअर limit, अपर limit और लोअर limit, ये थोड़ा सा limit का कंसेप्ट है। बेसिकली ये limit का इंटीग्रेशन है। जब उस चैप्टर पढ़िएगा ना 7.1 से 7.11 में, उसी में मैंने डिफिनिट इंटीग्रल, इनडिफिनिट इंटीग्रल और अपर limit लोअर limit कैसे भरा जाता है, A to Z कहानी में बताया। एक बार देख तो लीजिए, बड़ी मजा आएगा, देख लीजिए। तो एक बार अपर limit भरेंगे और एक बार लोअर limit, तो ये आ जाएगा। ठीक है, बात यहाँ समझ में आता है। ये ऐसे ही रखेंगे, यहाँ से limit हटाएंगे तो ये भी जहाँ जहाँ भी है वहाँ वहाँ इन्फिनिटी पुट कर देंगे, तो कुछ ऐसे देखने को मिल जाएगा। और s by s square plus a square, ये आपका cos A T का लाप्लास ट्रांसफॉर्म होगा। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बिल्कुल समझ में आ गया, एकदम पक्का समझ में आ गया होगा। अब इससे शानदार सटीक ज़बरदस्त आइडिया तो हो ही नहीं सकता है। इतना सरल शब्दों में कौन बताता है भाई, कोई नहीं बता पाएगा। ठीक है, तो आप इसको देखिए, सीखिए। उम्मीद है कि आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से आया होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा उन बच्चों को जिनकी इसकी ज़रूरत है। ठीक है, और चैनल पर पहली बार है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और इस तरह से मैं वीडियो शानदार, सटीक, ज़बरदस्त, धांसू और सरल शब्दों में मैं वीडियो लेकर आते रहता हूं, तो वीडियो को पूरा देखना है आपको। देखिए अभी मैं BSc part 2 का वीडियो दे रहा हूं, BSc part 1 का वीडियो दे दिया हूं, लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। इसी तरह BSc part 3 का वीडियो दूंगा, तो वीडियो को देखते रहिए और शेयर करते रहिए। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।